Prince of cricket, future of Indian cricket, run machine और ना जाने क्या क्या, ये सारे नाम सिर्फ एक बल्लेबाज के हैं और वो बल्लेबाज कोई और नहीं बल्कि इंडिया के नामी प्लेयर Shubman Gill हैं। आपने देखा होगा कि आईपीएल के पहले तक वो सेंचुरी पे सेंचुरी लगाए जा रहे थे। आईपीएल में भी उन्होंने सेंचुरी लगाई, ऑरेंज कैप होल्डर थे वो आईपीएल में अपनी टीम की तरफ से, गुजरात टाइटंस की तरफ से। लेकिन आईपीएल के बाद न जाने उन्हें क्या हो गया है। जब डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेला इंग्लैंड में, वहां भी वो फ्लॉप साबित हुए। और अभी इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच में सीरीज चल रही है, दो बार उन्हें बल्लेबाजी का मौका मिला और दोनों बार ही वो फ्लॉप साबित हुए। अब लोग ये मान रहे हैं कि Shubman Gill ने खुद ही अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी है, क्योंकि उन्होंने खुद ही जाके rohit sharma से बोला था कि मुझे तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करनी है, प्लीज आप मुझे ओपनिंग पर ना भेजें। और इसी के चलते rohit sharma ने यशस्वी जायसवाल को चांस दिया ओपनिंग करने का और उन्होंने मौके का पूरा फायदा उठाया और Shubman Gill नंबर 3 पे भी फ्लॉप साबित हुए। अभी लोग ये कह रहे हैं कि Shubman Gill जो है वो घर में ही शेर है, मतलब एशिया में वो बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन अगर एशिया के बाहर के आंकड़े उनके देखें तो काफी ज्यादा निराशाजनक है। चलिए आपको बताते हैं कि Shubman Gill का परफॉर्मेंस कैसा है एशिया में और एशिया के बाहर कैसा है। Shubman Gill का बल्ला आईपीएल 2023 में जमकर बोला था। अकेले दम पर उन्होंने अपनी टीम गुजरात टाइटंस को फाइनल में पहुंचाया था। इससे पहले वनडे में उन्होंने दोहरा शतक लगाया और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट में शतक, वहीं T20 international में भी शतक जड़ चुके हैं। हालांकि ये सब कारनामे Gill ने एशिया में खेलते हुए किए हैं। अब अगर बात एशिया से बाहर की करें तो Gill का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है। वेस्ट इंडीज के खिलाफ जारी सीरीज में भी Gill दोनों बार फ्लॉप हो रहे हैं। वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहले मैच में उन्होंने 6 रन और दूसरे मैच में 10 रन बनाए। एशिया के बाहर अब तक Shubman Gill ने 10 टेस्ट में सिर्फ 363 रन बनाए हैं, जिसमें उनके बल्ले से सिर्फ 2 अर्धशतक निकले हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि एशिया के बाहर उनका रिकॉर्ड काफी ज्यादा निराशाजनक रहा है। लोग Shubman Gill को इस बात पे भी ट्रोल कर रहे हैं कि भाई अगर आप बाहर खेलने गए हैं और वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट जो मतलब डेब्यूटेंट्स आके शतक मार के चले जा रहे हैं, rohit sharma जो इतने दिनों से आउट ऑफ फॉर्म चल रहे थे, शतक नहीं आ रहा था उनके बल्ले से, उनके बल्ले से भी शतक आ गया। विराट कोहली भी कभी बना रहे थे शतक, कभी नहीं बना रहे थे। लास्ट शतक जो था उनके बल्ले से बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में आया था अहमदाबाद में, और फिर अब विराट कोहली भी शतक लगा चुके हैं और पहले इनिंग में भी उन्होंने 76 रन की शानदार पारी खेली थी। लेकिन आप जो इतने अच्छे फॉर्म में ऑलरेडी चल रहे हो, आईपीएल में आप 2-3 शतक लगा के आ रहे हो, उसके बाद अगर वेस्ट इंडीज जैसी टीम के सामने आप अच्छी इनिंग नहीं खेल पा रहे हो, शतक भी नहीं लगा पा रहे हो, मतलब बिल्कुल 50-30 रन का आंकड़ा भी नहीं पार कर पा रहे हो आप, तो ये काफी ज्यादा निराशाजनक है। Shubman Gill को अपने टेक्निक पे थोड़ा सा काम करने की जरूरत है। उनका टेम्परामेंट हमेशा से ही अच्छा रहा है, लेकिन टेक्निक थोड़ी सी गड़बड़ है, तो उन्हें उस पर काम करने की जरूरत है। और हम सब यही उम्मीद करते हैं कि वो अच्छे से स्ट्रॉन्ग कमबैक करें और बहुत ही ज्यादा अच्छा वनडे वर्ल्ड कप आ रहा है उसमें उनको जगह मिले और बहुत अच्छा प्रदर्शन दिखाएं। बाकी आपको क्या लगता है कि Shubman Gill कमबैक कर पाएंगे या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।